भेंकर कमरदर्द में अद्रप का ऐसे करेंगे इस्तेवाल तो मिलेगी दो बार में ही राग घरिलून उसका नमबर एक सेधा नमक कमरदर्द को कम करता है इसके अंदर पोटेशियम, कैल्शियम और जिंक जैसे औशुदिय कुर होते हैं जिनकी मदद से कमरदर्द को कम किया जा सकता है एक बाल्टी में हलका गुल्बुना पानी भर ले, अब लगभग दो मुठी भर कर सेधा नमक डाल दे अब सेधा नमक मिले हुए इस पानी से ना है घरिलून उसका नमबर दो अध्रक कमरदर्द का देशी इलाज होता है इसके अंदर जिंजरॉल और जिंडरोल जैसे बायो एक्टिव रसायन पाये जाते हैं जो कि पीछ दर्द से छुटकारा दिलाने में सहायक होते हैं एक कप पानी लेकर उसे उबलने के लिए रखते हैं अब एक इंच अध्रक कर टुकडा लेकर उसे छीन ले और उसे पानी में डाल दे इसे लगवा आठ से दस मिनट तक उबाल ले और फिर ठंडा कर ले अब जरूरत के अनुसार इसमें नीगू और शहद मिला का सेवन करें इस ड्रिंक का सेवन गर्मी की दिनों में यहां दिन में दो बार कर सकते हैं गरिलुन उसका नमबर 3 ठंडी और गरम सिकाई कमर दर्भ का घरिलु उपाय होता है यह उप्चार करने में बहुत आसाण है लेकिन पीठ दर्भ के लिए काफी असरधार होता है पहला है ठंडी सिकाई, सूती कपड़े या तॉलिये में बरभ के कुछ टुकड़े लपेट ले, अब इससे अपनी कमर के उस हिस्से पर सिकाई करें जहां पर दर्द की समस्या है, इस उपाय को करते समय इस बात का ध्यान रखें कि कभी भी बरभ को सीधे अपनी तुचा के उपन ना लगन, किकि इससे आपकी तुचा कोई नुकसान पहुंच सकता है, गरम सिकाई, गरम पाने की बोटल लेकर उससे अपनी पीट पर दर्द वाली जगह पर सिकाई करें, पानी अते दिक गरम ना हो अन्यथा तुचा जल सकती है, कमर दर से छुटकारा पाने के इन में दो या तीन वार कर सकते हैं